नमस्कार, First India News देख रहे हैं आप और आपके साथ हूं मैं खुशबू मिश्रा। वक्त Speed News का है, खबरों को आपको दिखाते हैं फटाफट अंदाज में। सभी 6 निगमों में डिप्टी मेयर को लेकर तस्वीर साफ, 4 में से कांग्रेस और 2 निगमों में बीजेपी की जीत। कोटा दक्षिण में मुकाबला टाई, लॉटरी से फैसला, कांग्रेस के मुकेश मीणा जीते। जयपुर ग्रेटर में बीजेपी के पुनीत तो हेरिटेज में कांग्रेस के असलम फारूकी बने डिप्टी मेयर। जोधपुर दक्षिण में बीजेपी के किशन और जोधपुर उत्तर में कांग्रेस के अब्दुल करीम जॉनी निर्विरोध निर्वाचित। पंचायत चुनाव में बिना विवाद टिकट वितरण, पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा का बयान। मुख्यमंत्री ने दिया फ्री हैंड, निष्ठावान कार्यकर्ताओं को दी गई प्राथमिकता। दीपावली के बाद जयपुर आएंगे अजय माकन। डूंगरपुर जिले में पंचायत राज चुनाव को लेकर बीजेपी महिला मोर्चा का हुंकार सम्मेलन प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर अलका मुंदड़ा की मौजूदगी में आयोजित हुआ। सम्मेलन की मुख्य वक्ता डॉक्टर अलका ने कांग्रेस सरकार पर जमकर निशाना साधा। सीकर जिले के लक्ष्मणगढ़ उपखंड क्षेत्र में पंचायत समिति सदस्य चुनाव को लेकर 11 नामांकन वापसी के साथ ही नामांकन प्रक्रिया पूर्ण हुई। ये जानकारी निर्वाचन अधिकारी कुलराज मीणा ने दी। सांभर में आगामी 11 दिसंबर को होने वाले नगर पालिका चुनावों को देखते हुए जिला अध्यक्ष रामानंद गुर्जर, फुलेरा विधायक निर्मल कुमावत ने भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं की बैठक ली और आगामी नगर पालिका चुनावों के लिए सुझाव लिए। झुंझुनू जिले की सूरजगढ़ और नवगठित पिलानी पंचायत समिति के होने वाले चुनावों को लेकर प्रत्याशियों की स्थिति साफ हो गई है। नाम वापसी के दिन ही पंचायत समितियों में 25-25 प्रत्याशी रणछोड़ दास बन गए। खिंवसर पंचायत समिति के 31 वार्डों में पंचायत समिति सदस्य के चुनाव को लेकर 18 उम्मीदवारों ने नामांकन फॉर्म वापस उठाए हैं। अब 31 वार्डों में 93 उम्मीदवार मैदान में हैं। संभागीय आयुक्त भंवरलाल मेहरा सूरतगढ़ पहुंचे और यहां प्रशासनिक कार्यालयों का निरीक्षण कर अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। उपखंड कार्यालय में सिटी पुलिस की ओर से संभागीय आयुक्त को सलामी दी गई। जैसलमेर के लाठी में नलकूप पर रहवासी झोपड़ी में आग लग गई। आग से लाखों रुपए का सामान जलकर खाक हुआ। सूचना पर पहुंचे ग्रामीणों ने काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। डूंगरपुर जिले के गोकुलपुरा गांव अपने ससुराल आए युवक का शव पेड़ से लटका मिला, जिससे सनसनी फैल गई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने घटनास्थल का जायजा लिया और जांच शुरू कर दी। भरतपुर के नगला बंसिया गांव में जमीन विवाद में एक ही परिवार के दो पक्षों में झगड़ा हुआ। इस बीच फायरिंग भी की गई, जिसमें एक पक्ष के 5 लोग घायल हुए, जिन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। भरतपुर के जुरहरा में पुलिस ने मुखबिर की सूचना के आधार पर गौमांस के साथ एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। साथ ही आरोपी के कब्जे से गौमांस और एक बिना नंबर गाड़ी को भी जब्त किया है। उदयपुर आबकारी दल की टीम ने सुखेर थाना इलाके में अवैध देसी शराब की 2 भट्टियों को नष्ट किया। साथ ही सैकड़ों लीटर अवैध देसी शराब को नष्ट किया और 2 आरोपियों को गिरफ्तार किया। प्रतापगढ़ जिला पुलिस और महिला बाल विकास विभाग द्वारा आवाज अभियान के तहत महिला थाने में कार्यशाला का आयोजन किया गया। कार्यशाला में महिलाओं से जुड़े एनजीओ को कानूनी जानकारियां प्रदान की गई। बीकानेर कलेक्ट्रेट पर अपनी विभिन्न लंबित मांगों को लेकर मंत्रालयिक कर्मचारियों द्वारा सद्बुद्धि यज्ञ किया गया और आहुतियां दी गई।
पुष्कर में नशे में धुत एक विदेशी महिला पर्यटक बेसुध होकर सड़क पर गिर गई, जिसके कारण विदेशी महिला के सिर पर गंभीर चोट आई। लोगों ने बेसुध महिला को पुष्कर अस्पताल पहुंचाया, जहां से उसे अजमेर रेफर किया गया। पुलिस मामले की जांच कर रही है। बार एसोसिएशन भरतपुर के चुनाव में मुकेश चंद्र शर्मा एक बार फिर नए अध्यक्ष चुने गए। बार के महाराजा सूरजमल सभागार में हुई मतगणना में मुकेश चंद्र शर्मा ने अपने प्रतिद्वंदी यशवंत सिंह को 22 मतों से पराजित किया। सांबर कस्बे की नगर पालिका द्वारा सफाई कर्मचारियों को 5 माह से वेतन नहीं मिलने से सफाई कर्मचारियों में रोष है। सफाई कर्मचारियों ने वेतन नहीं मिलने पर हड़ताल शुरू कर दी। सीकर कल्याण अस्पताल के पास निजी चिकित्सक की ओर से बनाए जा रहे निर्माणाधीन मकान की कुएं के गटर में ढहने से एक युवक की मौत हो गई। मौत के बाद परिजनों ने मुआवजे को लेकर हंगामा किया और समझाइश के बाद मामला शांत हुआ। सीकर में भाजपा के चुनावी कार्यालय में भाजपा की ओर से एक पत्रकार वार्ता का आयोजन किया गया, जिसमें भाजपा जिलाध्यक्ष इंदिरा चौधरी ने कांग्रेस के साथ साथ जिला प्रशासन पर कई गंभीर आरोप लगाए। अजमेर संभागीय आयुक्त वीणा प्रधान मेड़ता के दौरे पर रही। आयुक्त प्रधान ने मेड़ता सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र का निरीक्षण कर साफ सफाई आदि व्यवस्थाओं का जायजा लिया। धौलपुर जिला प्रशासन एवं महिला अधिकारिता विभाग की ओर से दहेज प्रथा निषेध अभियान और बाल विवाह रोकथाम कार्यक्रम का आयोजन किया गया। बैठक में जिला प्रभारी सचिव शुचि शर्मा ने कहा, समाज की समरसता को ध्यान में रखा जाना चाहिए। गंगापुर सिटी में त्योहारी सीजन के दौरान बाजारों में मेले जैसा माहौल है। इस दौरान लोग सोशल डिस्टेंस और मास्क पहनने के नियमों की पालना नहीं कर रहे। ऐसे में कोरोना संक्रमण बढ़ने का खतरा बढ़ गया है। दीपोत्सव पर घरों की सजावट के सामानों की बिक्री के लिए प्रतापगढ़ में बाजार सजने लगे हैं। शहर के सूरजपोल चौराहे, सदर बाजार, गोपालगंज में बाजार लोगों से भरे पड़े हैं। प्रतापगढ़ की कृषि उपज मंडी में दीपावली त्योहार को देखते हुए आगामी एक सप्ताह तक अवकाश की घोषणा की गई है, जिसके बाद कृषि मंडी में बम्पर आवक हुई है। राजधानी जयपुर की चोमू थाना पुलिस ने ट्रैक्टर ट्रॉली चोरी करने के मामले में एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। पंचायत चुनाव के लिए नामांकन वापसी के आखिरी दिन बीजेपी कांग्रेस के नेता बागियों को मनाते नजर आए। अजमेर में पूर्व मंत्री नसीम अख्तर अपने विधानसभा क्षेत्र में बागियों की नाम वापसी कराने में सफल रही। बूंदी के सदर थाना इलाके के रामनगर चौकी पुलिस स्टाफ द्वारा मारपीट की हरजी खंजर की मौत मामले में नया मोड़ आया। सीआईडी सीबी की टीम यहां पहुंची और मृतक के परिजनों से मुलाकात की, साथ ही मौके पर मुआयना भी किया। झुंझुनू की कोतवाली पुलिस ने टेंट की दुकान से सामान चोरी के मामले का खुलासा किया, साथ ही एक आरोपी को गिरफ्तार कर सामान बरामद किया। सुमेरपुर के सांडेराव पुलिस ने डोडा पोस्त तस्करों के खिलाफ कार्रवाई की। पुलिस ने एक कार से 437 किलोग्राम डोडा पोस्त बरामद किए। राजसमंद के जेतपुरा गांव के पास जंगलों में 16 वर्षीय हमीद कठात का संदिग्ध हालात में शव मिलने से सनसनी फैल गई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने पोस्टमार्टम के बाद शव परिजनों को सौंपा। मसूदा के ग्राम दौलतपुरा द्वितीय निवासी कालू मेहरात की 2 वर्षीय पुत्री शबनम ने खेत पर खेलते समय कीटनाशक दवा पी ली। इलाज के दौरान बच्ची ने दम तोड़ दिया।
डूंगरपुर जिले के पुलिस विभाग की ओर से हेड कांस्टेबल पद से एएसआई पद पर पदोन्नति के लिए लिखित परीक्षा का आयोजन किया गया। पुलिस लाइन के साई मंदिर सभागार में आयोजित परीक्षा में एएसआई बनने के लिए 42 हेड कांस्टेबल ने भाग लिया। बारां के छिपा बड़ौल कस्बे में दिवाली के चलते भीड़ दिखाई दी, लेकिन इस बीच कोरोना गाइडलाइंस की पालना नहीं की गई। लोग बाजार में खरीदारी के लिए बिना मास्क पहुंचे। जयपुर के रेनवाल कस्बे में नगर पालिका प्रशासन द्वारा कोरोना संक्रमण की रोकथाम को लेकर जन जागरूकता रैली निकाली गई। ब्यावर शहर में बढ़ते कोरोना संक्रमण के चलते नो मास्क नो एंट्री अभियान के तहत नगर परिषद प्रशासन ने बिना मास्क वालों के चालान काटे और जुर्माना वसूला, साथ ही मास्क भी वितरित किए। झुंझुनू सीएमएचओ डॉक्टर छोटेलाल गुर्जर द्वारा शुद्ध के लिए युद्ध अभियान के तहत कार्रवाई की गई। इस दौरान विभिन्न जगहों पर जाकर घर घर दूध देने वाली दूधियों को भी पकड़ा गया। झुंझुनू में शुद्ध के लिए युद्ध अभियान में नकली और मिलावटी मिठाइयों को ढूंढने में पुलिस ने अब डॉग स्क्वाड की मदद लेना भी शुरू कर दिया। बीती रात को चिड़ावा में एक निजी बस में संदिग्ध मिठाइयां पकड़ी गई। खिमसर ग्राम पंचायत के कई मोहल्लों में पेयजल की समस्या होने से लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। वार्ड नंबर 1 में दर्जी के मोहल्ले में पेयजल की समस्या के चलते मोहल्लेवासियों में रोष है। मौलाना अबुल कलाम की जयंती के मौके पर अजमेर में कई कार्यक्रम आयोजित किए गए। मौलाना अबुल कलाम कल्याण संस्थान की ओर से संगोष्ठी का आयोजन किया गया। मदरसा पैरा टीचर्स को तृतीय श्रेणी अध्यापक का दर्जा देने सहित अन्य मांगों को लेकर चूरू निवासी अध्यापक ठाकुर शमशेर दांडी यात्रा कर रहे हैं। झुंझुनू में दलित वर्ग के विद्यार्थियों को पढ़ाई में आर्थिक सहयोग देने के लिए एक्सपर्ट संगठन ने अपनी महिला विंग का गठन किया, जिसकी अंबेडकर भवन में महिला विंग की पहली बैठक हुई। सुमेरपुर में सर्दी को देखते हुए नगरपालिका ने शहरी बेघरों और बाहरी मजदूरों को आश्रय उपलब्ध कराने के लिए सुविधायुक्त स्थायी आश्रय स्थल शुरू किए हैं। नसीराबाद में कोटा मार्ग पर MES विभाग की क्षतिग्रस्त पाइपलाइन से पानी व्यर्थ बह रहा था, जिसको लेकर First India ने विशेष तौर पर खबर चलाई, जिसके बाद विभाग के अधिकारी लाइन को दुरुस्त कराने मौके पर पहुंचे। अखिल राजस्थान राज्य कर्मचारी संयुक्त महासंघ के बैनर तले कर्मचारियों ने भीलवाड़ा जिला कलेक्ट्रेट पर प्रदर्शन किया। 6 सूत्री मांगों को लेकर मुख्यमंत्री के नाम कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा। कोटा थर्मल में बोनस, ओवरटाइम, 15 दिनों का स्थगित वेतन के भुगतान सहित 20 मांगों को लेकर कर्मचारियों का गुस्सा फूटा। गुस्साए कर्मचारियों ने थर्मल गेट के पास अनिश्चितकालीन धरना शुरू किया है। अखिल राजस्थान राज्य कर्मचारी संयुक्त महासंघ के आह्वान पर झुंझुनू में सरकार की नीतियों के खिलाफ प्रदर्शन किया गया। इस दौरान विभिन्न संगठनों के पदाधिकारियों और सदस्यों ने गिरफ्तारी देकर विरोध दर्ज किया। डूंगरपुर में अखिल राजस्थान राज्य कर्मचारी संयुक्त महासंघ के बैनर तले 200 कर्मचारियों ने गिरफ्तारियां दी हैं। कर्मचारी विभिन्न मांगों को लेकर लंबे समय से आंदोलन कर रहे हैं। केंद्र के समान बोनस की मांग अब जोर पकड़ती जा रही है। वेतन कटौती से खफा कर्मचारियों ने अजमेर में भी कर्मचारी महासंघ के प्रांतीय आह्वान पर सरकार के फैसले के खिलाफ गिरफ्तारियां दी।
पंचायत राज चुनावों को लेकर आपसी सियासत तेज होती जा रही है। अजमेर में उत्तर से विधायक वासुदेव देवनानी के खिलाफ युवाओं का आक्रोश फूटा। सुजानगढ़ में मंत्री मास्टर भंवरलाल मेघवाल की पत्नी निर्विरोध निर्वाचित हुई। जानकारी के मुताबिक वार्ड 18 शोभासर ब्लॉक से कांग्रेस प्रत्याशी को पंचायत चुनावों में निर्विरोध जीत मिली है। श्रीगंगानगर में नगर पालिका चुनाव को लेकर कांग्रेसियों की बैठक हुई। ये बैठक कांग्रेस विधायक गुरमीत कुनर की अध्यक्षता में हुई। चुरू में भाजपा से राजेंद्र राठौड़ व कांग्रेस से रफीक मंडेलिया ने चुनाव की कमान संभाल रखी है, क्योंकि गांव की सरकार बनने वाली है। यहां कांग्रेस और भाजपा दोनों ही पार्टियां अपनी जीत का दावा कर रही हैं। 84 में कांग्रेस कार्यकर्ताओं और समर्थकों की बैठक आयोजित हुई। जिला परिषद वार्ड संख्या 10 से सिनागरिया पंचेला के कांग्रेस प्रत्याशी विनोद कुमार खटारा को जिताने की रणनीति बनाई गई। श्रीगंगानगर में new pension scheme employees federation of Rajasthan के बैनर तले कलेक्टर को मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन दिया गया। ज्ञापन में न्यू पेंशन स्कीम कर्मचारियों के बोनस की राशि जमा करवाने हेतु अन्य योजना लागू करने की बात कही गई। राजस्थान राज्य मंत्रालय कर्मचारी महासंघ की ओर से कोरोना काल में वेतन कटौती को लेकर प्रदर्शन किया गया। अखिल राजस्थान राज्य कर्मचारी संयुक्त महासंघ नागौर इकाई ने वेतन कटौती को लेकर विरोध रैली निकाली। कर्मचारियों की ज्वलंत समस्याओं के निराकरण को लेकर जिला कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा गया। लाडनू में 99 नाम निर्देशन पत्रों की छटनी किए जाने पर कुल 18 नाम निर्देशन पत्र रिजेक्ट हुए। रिटर्निंग अधिकारी रामावतार कुमावत ने बताया, पंचायत समिति सदस्य के आम चुनाव के लिए यह निर्देशन पत्र है। अखिल राजस्थान राज्य कर्मचारी संयुक्त महासंघ की ओर से झालावाड़ में सचिवालय के बाहर कर्मचारियों ने प्रदर्शन किया। पुलिस वाहन में बैठकर गिरफ्तारी दी। छिपाबड़ौद के ग्राम पंचायत पछाड़ में विकास अधिकारी गोपाल सिंह बोचलिया ने नरेगा कार्यों का निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान विकास अधिकारी द्वारा नरेगा श्रमिकों को कोरोना से बचाव की जानकारियां दी गई और मास्क भी वितरित किए गए। उदयपुर के गोगुंदा थाना क्षेत्र में एक महिला ने घर पर फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली। जानकारी के अनुसार महिला ने शराब पीकर फांसी लगा ली। वहीं सूचना पर पहुंची पुलिस ने पोस्टमार्टम कराकर शव परिजनों को दिया। अखिल राजस्थान राज्य कर्मचारी संयुक्त महासंघ के बैनर तले सरकारी कर्मचारियों ने प्रदर्शन किया। सरकार को सद्बुद्धि देने के लिए यज्ञ कर आहुतियां दी और समस्याओं का शीघ्र समाधान न होने पर आंदोलन तेज करने की चेतावनी दी। उदयपुर में अग्रवाल समाज ने गरीब बच्चों के साथ दीपावली मनाकर एक अनूठी पहल शुरू की है। जानकारी के मुताबिक समाज ने कच्ची बस्तियों में जरूरतमंद लोगों को दीपक और मिठाइयां बांटी हैं। पिड़ावा में धरोनिया और शेरपुर गांव में आवाज अभियान के तहत शिविर का आयोजन किया गया। इस शिविर में सीआई दौलत साहू और आवाज टीम प्रभारी हरि सिंह मौजूद रहे और महिलाओं को उनके अधिकारों की जानकारियां दी गई। सुजानगढ़ में महिलाओं को जबरदस्ती कार में बिठाकर बदमाशों ने मंगलसूत्र, कान के आभूषण लूटे और बोबासर प्याऊ के पास महिला को छोड़ आरोपी फरार हुए। पीड़ित महिलाओं ने थाने में मामला दर्ज कराया और पुलिस मामले की जांच में जुटी है। नागौर के डीडवाना में परिवहन विभाग और राज्य पथ परिवहन निगम ने संयुक्त कार्रवाई की। बिना रूट पर चल रहे 31 बड़े वाहनों के चालान काटे और 6 वाहन अपने परमिट मार्ग से हटकर अन्य मार्ग पर संचालित होते हुए पाए गए।
माउंट आबू में मोबाइल की दुकान में चोरों ने हाथ साफ किया, करीब 20 फोन लेकर फरार हुए। फिलहाल पुलिस सीसीटीवी फुटेज खंगाल रही है। कोटा में नहरी पानी और बिजली की मांग को लेकर किसानों ने कलेक्ट्रेट पर जमकर हंगामा किया और भाजपा देहात जिला अध्यक्ष मुकुट नागर की अगुवाई में सर्किट हाउस में रैली निकाली। डीडवाना में भवादिया की ढाणी गांव में जीएलआर को पाइपलाइन से नहीं जोड़ा गया, जिसके चलते पानी नहीं आने से ग्रामीणों को परेशानी का सामना करना पड़ा। वहीं जीएलआर सूखा रहने की वजह से टूटकर गिरने के कगार पर है। रियाबड़ी के लीलाया गांव को साफ सुथरा बनाने के उद्देश्य से सरपंच रामदेव बांता ने साफ सफाई को लेकर एक विशेष अभियान शुरू किया। वार्ड नंबर 1 से 7 नंबर वार्ड तक ग्रामीणों के सहयोग से साफ सफाई की गई। लोगों को मास्क का वितरण भी किया गया। रियाबड़ी में आबादी क्षेत्र में प्रशासनिक रोक के बावजूद भी भारी वाहनों का आवागमन जारी रहा। उपखंड अधिकारी सुरेश KM के आदेश की धज्जियां उड़ रही हैं। ओवरलोड वाहनों के आने से जाम लगने से राहगीरों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। न्यायिक मजिस्ट्रेट डॉक्टर पवन कुमार विश्नोई ने मोबाइल वैन को न्यायालय परिसर से खाली रवाना कराया। क्षेत्र में कई प्रकार के विधिक सहायता संबंधी जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किए गए। लाडनू में कोरोना जन आंदोलन का रुडिस्को जयपुर से परियोजना निदेशक मनोज कुमार सोनी ने जायजा लिया। सोनी ने ईओ मेघराज डूडी के साथ जन जागरूकता के लिए रैली को रवाना किया। बस स्टैंड पर लोगों को मास्क भी बांटे गए। गुलाबी शहर जयपुर में दिवाली की रौनक दिखने लगी है। जयपुर में दिवाली के लिए बाजार पूरी तरह सज चुके हैं। बापू बाजार में भी भव्य सजावट की गई है।